बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to Saba G health and beauty tips. Saba G health and beauty tips में आप तमाम दोस्तों का नई वीडियो में ढेर सारा खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे, अल्लाह पाक के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। जहाँ हम लोगों को सर्दियाँ बहुत ज़्यादा पसंद है, वहाँ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है कि कुछ लोगों को सर्दियाँ सूट नहीं करती हैं, skin उनकी डार्क हो जाती है, सांवली हो जाती है। कुछ लोगों के हाथ और पैर बहुत ज़्यादा कटे फटे हो जाते हैं, हाथ और पैरों के ऊपर ग्लो नहीं रहता है, डार्क हो जाते हैं, काले हो जाते हैं, सांवले हो जाते हैं। ऐसे में आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त सी क्रीम बताने जा रही हूँ जिसे घर पर बना के रख लीजिए। इस बदलते मौसम से लेकर पूरी सर्दियों तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मार्केट से कोई भी आपको क्रीम खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये pakistan की number one hand and feet whitening cream बनने वाली है। आपको मार्केट से नहीं खरीदनी है। आप लोग ये सुनकर कहीं ये ना देखें कि आप पैसे लगाने पड़ेंगे। बहुत ही सादा से इंग्रेडिएंट्स लेकिन बहुत पावरफुल। एक अच्छा सा केमिकल, एक सीरम भी आपको बताएंगे जो इस क्रीम में ऐड करके आपकी क्रीम के रिजल्ट्स दस गुना तक बढ़ जाएंगे। अगर आप अपने हाथ और पैरों को बहुत सादा तरीके से, बहुत आसानी से, बगैर साइड इफेक्ट के गोरा करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए कंप्लीट देखें और बहुत सारा फायदा उठाएं। साथ ही साथ यहाँ पे नोट कर लें कि ये क्रीम आपके चेहरे के लिए बिल्कुल नहीं है, अपने हाथ और पैरों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और आपको इसका पॉइंट बता दूं कि अगर आपके हाथ और पैर ज़्यादा सांवले हैं कि ये क्रीम भी कवर नहीं कर पाए तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा टिप लेकिन बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट वाला, बहुत ज़्यादा रिजल्ट देने वाला इसी वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। क्रीम लगाने से दो मिनट पहले आपने ये काम कर लेना है, उसके बाद अपनी ये क्रीम अप्लाई करें। हाथ और पैर इतने ज़्यादा ग्लोइंग, खूबसूरत और चमकदार हो जाएंगे, नरम मुलायम भी हो जाएंगे, ड्राइनेस भी बिल्कुल नहीं होगी। कोई मॉइस्चराइजर लगाने की आपको ज़रूरत अलग से नहीं पड़ेगी। आप इस क्रीम को डे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नाइट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप manicure ना करें, pedicure ना करें, लेकिन ये क्रीम सर्दियों में आप जारी रखें तो आपके हाथ और पैर बहुत ज़्यादा गोरे चिट्टे हो जाएंगे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इस क्रीम को बनाने के लिए विटामिन सी की क्रीम लिया है मैंने, डॉक्टर राशिल की। आपको ईजिली ऑनलाइन ऑफलाइन जार मिल जाता है। विटामिन सी का जेल जो है वो आधा चम्मच मैंने ऐड किया और आधा ही चम्मच मैंने इसमें ऐड किया ग्लिसरीन का। दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद फेयर एंड लवली तकरीबन सबके पास होती है, अगर आपके पास नहीं है तो फेयर एंड लवली का साशे ट्यूब जार आपको बहुत इजीली अवेलेबल होता है, इंडिया में भी मिल जाता है। तो आपको फेयर एंड लवली का भी एक टीस्पून इसके अंदर ऐड कर देना। अब सारी चीज़ों को साथ के साथ आपने अच्छे तरीके से ब्लेंड करते जाना है। हाथ की मदद से बहुत अच्छी सी क्रीम आपको बना के तैयार करनी है। यहाँ पे मैं आपको एक लास्ट वाला इंग्रेडिएंट बताने जा रही हूँ जिसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। ये आपको चाहिए होगा बायोकॉस का skin whitening सीरम। ये इमरजेंसी skin whitening सीरम है। अब आपको यहाँ पे परेशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि बात करें हम हाथों और पैरों की तो ये केमिकल आपको बिल्कुल भी कोई नुकसान नहीं देगा। तो पूरी जो है वो सीरम की बॉटल छोटी सी होती है, ये आपने सारी इस क्रीम के अंदर ऐड कर देनी है। अच्छे तरीके से तमाम चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है। ये ज़बरदस्ती आपकी लाइट पिंक से कलर की एक क्रीम बन के तैयार हो जाएगी।
एज अ डे क्रीम भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, एज अ night cream भी आप इसी को ही इस्तेमाल कर सकते हैं। साफ़ सुथरे कंटेनर में आप इस क्रीम को डाल के स्टोर कर लीजिए, फ्रिज पर रखें या रूम टेम्परेचर पर रखें, ये आपकी मर्ज़ी है, दोनों सूरतों में ही ये काफ़ी अच्छे तरीके से चल जाएगी। दस दिन पंद्रह दिन उसके बाद आप न्यू बना लें। अब बात कर लेते हैं कि इस क्रीम को लगाने से दो मिनट पहले क्या काम करना है, क्या सीक्रेट टिप है। इसके लिए एक बाउल में सबसे पहले आधा चम्मच लेंगे चावल का आटा, आधा चम्मच लेंगे बेकिंग सोडा और आपको आधा चम्मच इसमें ऐड करना है लेमन जूस। लेमन जूस इसमें ऐड कर लेने के बाद एक और इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे, वो है ऑलिव ऑयल। जैसा कि मैंने बताया मौसम चेंज हो रहा है और ऐसे में तो ऑयली skin वालों की skin भी थोड़ी नॉर्मल की तरफ आ जाती है, तो नॉर्मल वाले डेफिनेटली ड्राई की तरफ जाएंगे एंड ड्राई वाले तो एक्स्ट्रा ड्राई की तरफ चले जाएंगे। एक्सट्रीमली ड्राई भी है जिनकी skin या नहीं भी है, मैं यही सजेस्ट करूंगी कि आप ऑलिव ऑयल इसमें लाजमी ऐड करेंगे। दाग धब्बे हाथों पैरों से रिमूव होंगे, टैनिंग रिमूव होगी और आपके हाथ और पैरों के ऊपर बहुत प्यारा ग्लो आएगा। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने के बाद इस एक्सफोलिएटर को आपको अपने हाथ और पैरों के ऊपर अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपने हल्के हाथों से सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के लिए अपने पैरों का अपने मसाज करना। यही अमल आप अपने हाथों के ऊपर भी कर सकते हैं, पैरों के ऊपर भी कर सकते हैं। लंबे चौड़े manicure या pedicure आपको फॉलो करने की जरूरत नहीं है। ये सिंपल सा सादा सा काम इंशाल्लाह आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। तो अच्छे तरीके से दो मिनट का आपने मसाज करना है। इस दौरान में अगर आपको skin जो है वो ड्राई फील हो तो आप थोड़ा सा पानी लगाते रहें, हाथों को वेट करते रहें और अच्छे तरीके से मसाज करें। skin के ऊपर ग्लो लाना है तो skin को हाइड्रेट तो रखना ही पड़ेगा। अच्छे तरीके से दो मिनट का मसाज कर लेने के बाद आपने पहले एक टावल या एक रुमाल या टिश्यू या कॉटन जो भी आपके पास अवेलेबल हो, एक कपड़ा आपने लेना है और उसकी मदद से पहले इस पैक को आपने रिमूव करना है। इस एक्सफोलिएटर को अच्छे से रिमूव करेंगे, इससे क्या होगा, इससे भी आपकी डेड skin निकल जाती है। अगर डायरेक्टली आप वॉश करते हैं तो ये थोड़ा चिपचिपा सा होता है, तो जो मैल कुचैल उतरी होती है वो रिमूव नहीं होती है। टावल से साफ करने के बाद आप ठंडे पानी से अपने हाथों पैरों को वॉश कर लें। ड्राई करने के बाद ये जो night cream हमने बना के तैयार की थी, इस night cream को आपने अपने हाथों और पैरों के ऊपर अप्लाई कर लेना है। अब सारी रात के लिए इसको लगा रहने दें, काम करने दें। मॉर्निंग में उठ के अपने हाथों और पैरों को आपने वॉश कर लेना है। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। दिन में लगाएं, रात में लगाएं, दो टाइम इस्तेमाल करें। ये एक्सफोलिएटर जो है वो आप सिर्फ एक टाइम इस्तेमाल कर लें, इनफ है। एक टाइम से बहुत अच्छे आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। Manicure pedicure भी तो इतने महंगे महंगे भी करते हैं, इतना टाइम भी देते हैं, तो यहाँ पे ये night cream बना के रख लीजिए। इंशाल्लाह इस फार्मूला क्रीम से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ और लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि मरहम के लालच में अपनी दुखती रग का पता लोगों को देना बेवकूफ़ी की आखिरी हद है। इस लेसन पर गौर करिएगा, ढेर सारा ख्याल रखिएगा। इस लेसन से आपने क्या सीखा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। इंशाल्लाह मिलती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Saba G Health and Beauty Tips. अल्लाह हाफिज़।